बिग बॉस के घर में आज लव स्चोरी और हेट स्चोरी दोनों साथ साथ चली लेकिन चेंज के लिए एक बात तो अच्छी थी कि जहां हम पिछले दो हफ्तों से सिरफ हेट स्चोरी देख रहे थे वह आज हमें लव स्चोरी भी देखने को मिली और दो लव स्चोरी का टीजर तो आपने देख लिया था लेकिन तीसरी लव स्चोरी का इंतजार मुझे है जो होगी कल जहां आसिम हिमानशी के सामने अपनी फीलिंग्स को दिखाते हुए और दर्शात हुए नजर आएंगे हाला कि आज की लव स्चोरी की में बात करूँ तो सिधार तो रश्मी की जो केमिस्ट्री थी बहुत खुबसूरत ही मतलब सेम टास्क विशाल और माहिरा को भी दिया गया था लेकिन उसी टास्क में जो सिधार तो रश्मी की केमिस्ट्री देखने को मिल रही थी वो इतनी real थी या तो बहुत अच्छे actor है या उनके बीच की जो chemistry जो पुरानी थी उसको उन्होंने वाकई में बहुत अच्छे से recreate किया है या उनके मन में आज भी एक दूसरे के लिए कहीं ना कहीं दबा छुपा सा प्यार है कुछ भी हो सकता है लेकिन ये जब आपने खुद भी टास्ट देखे होंगे दो टीमों के बीच में आज बेग बॉस के घर में दो टीम बनाई गई थी घर के माहोल को हलका करने के लिए एक टीम थी विशाल और माहीरा की उन दोनों को रुमांस रिक्रियेट करना था जिसको की डिरेक्ट किया पारस ने और दूसरी टीम थी सिधात और रश्मी देसाई की इन दोनों को जो है romance को recreate करना था और उसको shoot किया ने कि direct किया शेहनाज ने सना ने तो जब ये task shoot हो रहा था जब ये पूरा task हो रहा था तो हमने देखा कि जो सिद्धात और रश्मी की chemistry थी वो इतनी खुबसूरत थी मतलब लग रहा था कि वाकी में जो हम देख रहे हैं वो बहुत real है वो acting भी नहीं लग रहा था जबकि वहीं जब विशाल और माहीरा कर रहे थी तो बहुत बनाउटी और acting लग रही थी तो वही difference है मुझे लगता है कि कही न कहीं सिद्धात और रश्मी के बीच की जो bonding थी वो वाकी में बहुत खुबसूरत थी जिसको लोग दर्शक जो है मिस कर रहे थे उसी bonding को जो है आज बिग बॉस में दिखा कर इंकैश किया गया मुझे लगता है बहुत सारे followers, fans जिनको ये chemistry पसंद थी उन्होंने आज का episode बहुत enjoy की होगा मुझे भी बहुत पसंद आया लेकिन मुझे जो है आसिम और हिमानशी का जो कलका romance है जो मुझे देखने का मैं बहुत बेसबरी से इंतजार कर रही हूँ कि आगे क्या होगा हाला कि शुरुवात में मैंने बात की कि आज love story के साथ hate story भी हमारे big boss के घर में देखी गई मैं hate story इसले कह रही हूँ क्योंकि आरती के अगे मैं बात करूँ तो आरतिया सिद्धा से बहुत जादा नज़र आई वहीं आसिम की बात करूँ ऐसा लग रहा है कि कोई भी जो है उसके साथ खड़ा नहीं है और जब भी वो कुछ बात करने के लिए आगे आता है तो हर कोई जो है उसे दबाने के लिए तुरंत खड़ा हो जाता है तो मुझे लगता है कि कही ना कही आसिम को लेकर इस घर में लोग बहुत negative हो रहे हैं लेकिन मैं सर्प्राइस हूँ कि जब नॉमिनेशन का टास्क आया तो आसिम कही पर भी नॉमिनेट नहीं हुए आज नॉमिनेशन में जो नॉमिनेट हुए है वो है माहिरा, शेफाली, सना, आर्ती, विकास और पारस और नॉमिनेशन के टास्क के दुरानी जब आर्ती ने पारस को नॉमिनेट की और जो कुछ बाते बोली कि तुम दोगले हो, तुम जो बाते करते हो उसी के जवाब में पारस ने बहुत सारी ऐसे बाते बोल दी, जो आर्ती को पसंद नहीं आई और पूरा दिन घर में रोती रही उनके कुछ कपड़ों को लेकर बात की, उनके क् बोस्त है जिनको वो मानती है सिधार शुकला उनको खड़ा होना चाहिए था और सिधार शुकला उनके बचाओं के लिए एक बार भी आगे नहीं है इस बात का आर्टी को बहुत बुरा लग और हमने देखा पूरे एपिसोड में वो कई बार इस बात को लेकर रोती हुई हाला कि आसिम ने पक्ष रखा सिधार के सामने कि सिधार उसको तुम से उम्मीद थी कि तुम उसके ले खड़े रहो तो फिर उसने बोला कि मैं यहां पर बेबीसिटिंग करने नहीं आया हूँ मैंने किसी को गोध नहीं लिया है हाला कि सना और जब वो साथ में बैठे थे तो सिधार ने बोला भी कि जो कपडों की बात ही वो बात सच है रश्मी ने हाला कि पारस को बोला कि पारस तुमने ये जो बात कही है किसी लड़की को लेकर वो बात बहुत गलत थी यहां पर मैं कहना चाहूंगी कि सिधार मुझे इस मामले में थोड़े गलत लगे अगर क उन्होंने एक बार भी ये साथ दिया होता आरती का तो आरती का जो एंग्जाइटी हुआ जो उनको पैनिक अटाक आया वो इतना नहीं होता हाला कि हमने देखा कि घर में हिमानशी और शिफाली जो है उनकी काफी केर करते में नजर आए लेकिन उनको उमीद जो थी सिद्धा से थी और सिद्धार ने साथ नहीं दिया और हमने कई बार देखा है कि आरती जो है बहुत बार बोलती है कि सिद्धार सही हो गलत हो मुझे नहीं पता लेकिन मेरी लोयल्टी जो है सिद्धार के साथ हमेशा रहेगी और मैं हमेशा उनकी टीम में रहूंगी तो हमेशा सिद खड़े होंगे और उनका साहथ देंगे वहीं आज जो है सिद्धात सुभे से ही काफी मस्ती के मोड़ में नजर आए वो आरती और सना के बीच में लड़ाई कराने की बाते कर रहे थे वहीं जब शैनास बात्रूम में गई या शिफाली रश्मी देसाई गई तो वो जब सीम करेट वार दिखाया गया तो बोला कि घर में आकर रश्मी देसाई की जो है लोयल्टी और जो सब कुछ बदल गया है वहां पर मेरे साथ यानि की शो में मेरे साथ और घर के अंदर विशाल के साथ व बात्रूम में जाती है मतलब आज सभी के टांकी चाई में लगे हुए तो सिद्धाग जो है अपना नया रूप लोगों के सामने लेकर आ रहे हैं उन्होंने अपना अग्रेशन कम किया है हमने देखा आसिब ने भी अपना कम किया है वीकेंड का वार में सल्मान खान ने बाद बोली थी और घर के माहुल को चेंज करने के लिए जो है हमने देख और शैनाज जो है वो फिर से ताना मारतवी नजर आएंगी रश्मी दिसाई को कि तुम तो दान्स टीचर यानि सिधार के करीबी उन पर क्राशे तुम मरती हो तो मुझे लगता है कि यह हफ्ता जो है बहुत ही हलका फुलका माहोल घर के अंदर रहने वाला है आपको क्या जरू कीजेगा